हेलो एवरीवन, हम लोग स्पीडी रेलवे जनरल साइंस का मॉडल सेट का सीरीज कर रहे हैं। इससे पहले पार्ट सेवन वीडियो में हम लोग मॉडल सेट सिक्सटी वन से लेके मॉडल सेट सेवेंटी तक डिस्कस किए थे। आज ये इसका पार्ट एट वीडियो है। इस वीडियो में हम लोग मॉडल सेट सेवेंटी वन से लेके मॉडल सेट एटी तक को डिस्कस करेंगे। और अभी तक अगर आपने इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि जब भी कोई नया वीडियो अगर इस चैनल में अपलोड होता है तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए हम लोग आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज सबसे पहले हम लोग मॉडल सेट सेवेंटी वन को डिस्कस करेंगे। इसमें फर्स्ट पॉइंट है, पनडुब्बी के अंदर से बाहर की वस्तुओं को देखने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? तो पनडुब्बी के अंदर से बाहर की वस्तुओं को देखने के लिए पेरिस्कोप का प्रयोग किया जाता है। किसका? पेरिस्कोप का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट, एक न्यूटन कितने डाइन के बराबर होता है? तो एक newton ten to power five dyne के बराबर होता है। किसके? Ten to power five dyne के बराबर होता है। नेक्स्ट, एक जूल कितने अर्ग के बराबर होता है? एक joule ten to power seven erg के बराबर होता है। कितने? Ten to the power seven erg के बराबर होता है। नेक्स्ट पॉइंट है, एक प्रकाश वर्ष कितने मीटर के बराबर होता है? तो एक प्रकाश वर्ष nine point four six into ten power fifteen metre के बराबर होता है। कितना? Nine point four six into ten to power fifteen metre के बराबर होता है। नेक्स्ट, प्रथम श्रेणी का उत्तोलक कौन होता है? तो प्रथम श्रेणी के उत्तोलक के उदाहरण है कैंची, पिलास, कील उखाड़ने की मशीन, साइकिल का ब्रेक इत्यादि। नेक्स्ट, द्वितीय श्रेणी का उत्तोलक कौन होता है? तो द्वितीय श्रेणी के उत्तोलक के उदाहरण है सरौता, चीनी, नींबू निचोड़ने की मशीन इत्यादि। नेक्स्ट, तृतीय श्रेणी का उत्तोलक कौन होता है? तो तृतीय श्रेणी के उत्तोलक के उदाहरण है चिमटा, किसान का हल, मनुष्य का हाथ इत्यादि। नेक्स्ट, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कौन परिवर्तित करता है? तो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में डायनेमो परिवर्तित करता है। कौन करता है? डायनेमो करता है। नेक्स्ट, सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कौन परिवर्तित करता है? सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में सोलर सेल परिवर्तित करता है। कौन करता है? सोलर सेल परिवर्तित करता है। नेक्स्ट, जब लिफ्ट ऊपर की ओर जाती है तो लिफ्ट में स्थित पिंड का भार क्या होगा? तो जब लिफ्ट ऊपर की ओर जाती है तो पिंड में स्थित पिंड का भार बढ़ जाएगा। क्या होगा? पिंड का भार बढ़ जाएगा। नेक्स्ट, जब लिफ्ट नीचे की ओर जाती है तो लिफ्ट में स्थित पिंड का भार क्या होगा? तो जब लिफ्ट नीचे की ओर जाती है तो लिफ्ट में स्थित पिंड का भार घट जाएगा। क्या होगा? घट जाएगा। नेक्स्ट है, वायुयान में बैठे यात्री के फाउंटेन पेन से स्याही क्यों रिस जाती है? तो वा तो इसका कारण है वायुमंडलीय दाब कम होने के कारण। किस कारण से? या वायुमंडलीय दाब के कम होने के कारण से। नेक्स्ट, आपेक्षिक घनत्व किस यंत्र द्वारा मापा जाता है? तो आपेक्षिक घनत्व हाइड्रोमीटर के द्वारा मापा जाता है। किसके द्वारा? हाइड्रोमीटर के द्वारा मापा जाता है। नेक्स्ट है, जब केश नली को पानी में डुबाया जाता है तो क्या प्रभाव पड़ता है? तो पानी ऊपर चढ़ता है या यानी कि अंदर घुसा हुआ होता है। क्या होता है? पानी ऊपर चढ़ता है यानी कि अंदर धंसा हुआ होता है। नेक्स्ट, जब कोशिक नली में पारे डुबाया जाता है तो क्या प्रभाव पड़ता है? तो जब केश नली में पारे डुबाया जाता है तब पारे का सतह उभरा हुआ पर प्राप्त होता है। कैसा होता है? उभरा हुआ प्राप्त होता है। अब हम लोग Model Sets 72 को डिस्कस करेंगे। Model Sets 72 में फर्स्ट पॉइंट है, ध्वनि कौन सी तरंग है? तो ध्वनि अनुदैर्ध्य तरंग है। कैसी तरंग है? ध्वनि अनुदैर्ध्य तरंग है। नेक्स्ट, झूला झूलने वाली लड़की के बगल में कोई दूसरी लड़की आकर बैठ जाए तो आवर्तकाल पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो इसका आवर्तकाल में कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, पहले के जैसा ही रहेगा। नेक्स्ट, यदि कोई झूल लड़की झूला झूलते खड़ी हो जाए तो आवर्तकाल पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो आवर्तकाल घट जाएगा। क्या होगा? तो उसका आवर्तकाल घट जाएगा। नेक्स्ट, गर्मी में लोलक की लंबाई पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो गर्मी में लोलक की लंबाई बढ़ जाती है। क्या होता है? गर्मी में लोलक की लंबाई बढ़ जाती है। नेक्स्ट, बीस हर्ट्ज से नीचे की आवृत्ति वाली ध्वनि तरंगों को क्या कहते हैं? तो बीस हर्ट्ज से नीचे की आवृत्ति वाली ध्वनि तरंगों को अवश्रव्य तरंगें कहते हैं। क्या कहते हैं? अवश्रव्य तरंगें कहते हैं। नेक्स्ट, बीस हर्ट्ज से बीस हज़ार हर्ट्ज के बीच की आवृत्ति वाली तरंगों को क्या कहते हैं? तो इसको श्रव्य तरंग कहते हैं। क्या कहते हैं? श्रव्य तरंगें कहते हैं। नेक्स्ट, बीस हज़ार हर्ट्ज से ऊपर की तरंगों को क्या कहते हैं? तो बीस हज़ार हर्ट्ज से ऊपर की तरंगों को पराश्रव्य तरंग कहते हैं। क्या कहते हैं? पराश्रव्य तरंगें कहते हैं। नेक्स्ट, समुद्र की गहराई का पता लगाने, दूध के अंदर के हानिकारक जीवाणुओं को नष्ट करने, गठिया रोग के उपचार एवं मस्तिष्क के ट्यूमर का पता लगाने आदि में किस तरंग का प्रयोग किया जाता है? तो इसमें पराश्रव्य तरंग का प्रयोग किया जाता है। किसका? पराश्रव्य तरंग का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट, यदि नीचे उतरते समय लिफ्ट की डोरी टूट जाए तो वह मुक्त पिंड की भांति नीचे गिरती है। ऐसी स्थिति में लिफ्ट में स्थित पिंड का भार क्या होगा? तो ऐसी स्थिति में पिंड का भार शून्य हो जाएगा। क्या होगा? पिंड का भार शून्य हो जाएगा। नेक्स्ट, जब बर्फ पानी में तैरता है तो उसके आयतन का कितना भाग पानी के ऊपर रहता है? तो उसके आयतन का लगभग एक बटा दस भाग पानी के ऊपर रहता है। कितना? एक बटा दस भाग। नेक्स्ट, एक्स किरणें की खोज किसने की है? तो एक्स किरणें की खोज रॉन्गटन ने की है। किसने की है? रॉन्गटन ने की है। नेक्स्ट है, पराबैंगनी किरणें की खोज किसने की है? तो पराबैंगनी किरणें की खोज रिटर ने की है। किसने? रिटर ने। नेक्स्ट, अवरक्त विकिरण की खोज किसने की है? तो अवरक्त विकिरण की खोज हर्शल ने की है। किसने? हर्शल ने। नेक्स्ट, ध्वनि की चाल सबसे अधिक किस माध्यम में होती है? ध्वनि की चाल सबसे अधिक ठोस माध्यम में होती है। किसमें? ठोस माध्यम में होती है। नेक्स्ट, ध्वनि की चाल सबसे कम किस माध्यम से होती है? ध्वनि की चाल सबसे कम गैस माध्यम में होती है। किसमें? गैसीय माध्यम में। अब हम लोग Model Sets 73 को डिस्कस करेंगे। इसमें फर्स्ट पॉइंट है, प्रतिध्वनि सुनने के लिए श्रोता एवं परावर्तक सतह के बीच न्यूनतम दूरी कितनी होनी चाहिए? तो इसके लिए श्रोता एवं परावर्तक सतह के बीच न्यूनतम दूरी 17 मीटर या फिर 16.7 मीटर होना चाहिए। कितना? 17 मीटर या फिर 16.7 मीटर, यानी कि लगभग 17 मीटर के बराबर होना चाहिए। नेक्स्ट, पारा किस ताप पर जमता है? तो पारा माइनस उनचालीस डिग्री सेल्सियस पर जमता है। कितना? माइनस उनचालीस डिग्री सेल्सियस पर जमता है। नेक्स्ट, अल्कोहल किस ताप पर जमता है? तो अल्कोहल माइनस एक सौ पंद्रह डिग्री सेल्सियस पर जमता है। किस ताप पर? माइनस एक सौ पंद्रह डिग्री सेल्सियस पर जमता है।
नेक्स्ट, ठो, ठोस माध्यम में ऊष्मा संरक्षण किस विधि से होता है? तो ठोस माध्यम में ऊष्मा का संचरण चालन विधि के द्वारा होता है। किसके द्वारा? चालन विधि के द्वारा होता है। नेक्स्ट, नेक्स्ट द्रवों एवं गैसों में ऊष्मा का संचरण किस विधि द्वारा होता है? तो ऊष्मा का संचरण संवहन विधि द्वारा। किस विधि द्वारा? संवहन विधि द्वारा। नेक्स्ट, वायुमंडल किस विधि द्वारा गर्म होता है? तो वायुमंडल संवहन विधि के द्वारा गर्म होता है। किस विधि के द्वारा? संवहन विधि के द्वारा गर्म होता है। नेक्स्ट, कोबाल्ट सिक्सटी आमतौर पर विकसित चिकित्सा में प्रयुक्त होता है, तो ये कौन सा किरण उत्पन्न करता है? तो कोबाल्ट सिक्सटी गामा किरणें को उत्पन्न करता है। कौन सा किरण? गामा किरणें को उत्पन्न करता है। नेक्स्ट, पेट अथवा शरीर के अन्य आंतरिक अंगों के अन्वेषण के लिए प्रयुक्त तकनीक एंडोस्कोपी किस सिद्धांत पर आधारित है? तो यह पूर्ण आंतरिक परावर्तन के सिद्धांत पर आधारित है। किस सिद्धांत पर? पूर्ण आंतरिक परावर्तन के सिद्धांत पर आधारित है। नेक्स्ट, तेजी से घूमती हुई फुटबॉल के बीच वायु में दोलन होना किस सिद्धांत पर कार्य करता है? यह बर्नौली के सिद्धांत पर कार्य करता है। किस सिद्धांत पर? बर्नौली के प्रमेय पर कार्य करता है। नेक्स्ट, बेरियम एक उपयुक्त रूप में रोगियों की पेट के एक्स किरण परीक्षण में पूर्व क्यों खिलाया जाता है? तो इसको बेरियम एक्स किरणों का अच्छा अवशोषक है और इसमें चित्र में पेट के अन्य क्षेत्रों की तुलना में स्पष्टता से देखने में सहायता मिलती है, इसलिए इसको खिलाया जाता है। नेक्स्ट, धुलाई मशीन का कार्य करना किस सिद्धांत पर आधारित है? तो धुलाई मशीन का कार्य करना अपकेंद्रीय बल के सिद्धांत पर आधारित है। किस पर? अपकेंद्रीय बल के सिद्धांत पर आधारित है। नेक्स्ट है, पेरिस्कोप किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो पेरिस्कोप पूर्ण आंतरिक परिवर्तन के सिद्धांत पर कार्य करता है। किस सिद्धांत पर? पूर्ण आंतरिक परिवर्तन के सिद्धांत पर कार्य करता है। नेक्स्ट, एक बर्फ पानी से भरा है और उसमें बर्फ का टुकड़ा पानी की सतह से ऊपर तैर रहा है, क्या होगा जब बर्फ का टुकड़ा पिघलने लगेगा? तो जब बर्फ का टुकड़ा पिघलने लगेगा तो पानी का तल अपरिवर्तित रहेगा, उसमें कोई परिवर्तन नहीं होगा। नेक्स्ट, अंतरिक्ष यान में पृथ्वी की परिक्रमा करते हुए यात्री का भार क्या होगा? तो अंतरिक्ष यान में पृथ्वी की परिक्रमा करते समय अंतरिक्ष यात्री का भार शून्य होगा। क्या होगा? अंतरिक्ष यात्री का भार शून्य होगा। अब हम लोग Model Sets 74 को डिस्कस करेंगे। Model Sets 74 में फर्स्ट पॉइंट है, फोटोग्राफिक कैमरा के अंदर की सतह को काला कर दिया जाता है ताकि, इसलिए क्योंकि पूर्ण आंतरिक परिवर्तन ना हो। किस लिए? ताकि पूर्ण आंतरिक परिवर्तन ना हो। नेक्स्ट, अल्ट्रासाउंड नामक तकनीक किस पर आधारित है? तो अल्ट्रासाउंड नामक तकनीक उच्च, अति उच्च आवृत्ति की तरंगों की प्रतिध्वनि के अभिलेखन पर आधारित है। किस पर? अति उच्च ध्वनि की तरंगों की प्रतिध्वनि के अभिलेखन पर आधारित है। नेक्स्ट, प्रकाश विद्युत सेल का क्या कार्य है? तो प्रकाश ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलना। नेक्स्ट, प्रकाश विद्युत सेल का कार्य क्या है? तो प्रकाश विद्युत सेल का कार्य प्रकाश ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करना। क्या है? प्रकाश ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करना है। नेक्स्ट, उस ग्रह का नाम बताएं जो पश्चिम में उदय होता है। तो शुक्र है ग्रह है जो कि पश्चिम में उदय होता है। कौन सा ग्रह? शुक्र ग्रह। नेक्स्ट, हमारी पृथ्वी के द्रव्यमान आकार एवं घनत्व के समान कौन ग्रह है? तो हमारी पृथ्वी के द्रव्यमान आकार एवं घनत्व के समान शुक्र ग्रह है। कौन है? शुक्र ग्रह है।
नेक्स्ट, विद्युत बल्ब में निम्न दाब पर नाइट्रोजन या आर्गन गैस की मात्रा क्यों भरी जाती है? क्योंकि तंतु का वाष्पन ना हो इसलिए भरी जाती है। किस लिए? क्योंकि तंतु का वाष्पन ना हो। नेक्स्ट है, भारी मशीनों में स्नेहक के रूप में किसका प्रयोग किया जाता है? तो भारी मशीनों में स्नेहक के रूप में ग्रेफाइट का प्रयोग किया जाता है। किसका? ग्रेफाइट का। नेक्स्ट है, ध्रुव तारा जिस मंडल में हो में है उसका नाम क्या है? तो उसका नाम अरसा माइनर है। क्या है? अरसा माइनर है। नेक्स्ट है, हमारा सूर्य कैसा तारा है? तो हमारा सूर्य एक मध्यम आकारी तारा है। कैसा? एक मध्यम आकार का तारा है। नेक्स्ट, समुद्र में डूबी वस्तुओं का पता लगाने हेतु प्रयुक्त उपकरण कौन है? तो समुद्र में डूबी वस्तुओं का पता लगाने के लिए सोनार का प्रयोग किया जाता है। किसका? सोनार का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है, रेल पटरियों के नीचे चौड़े लकड़ी के पटरी स्लीपर क्यों बिछाए जाते हैं? तो यह रेलगाड़ी के कारण उत्पन्न दाब को घटाने के लिए लगाया जाता है। किस लिए? रेलगाड़ी के कारण उत्पन्न दाब को घटाने के लिए बिछाया जाता है। नेक्स्ट, कृत्रिम उपग्रह में विद्युत का साधन क्या है? तो कृत्रिम उपग्रह में विद्युत का साधन सौर सेल है। क्या है? सौर सेल है। नेक्स्ट, वर्ष 1910 और 1976 में फिर से दिखाई देने वाला धूमकेतु के क्या नाम है? तो यह धूमकेतु हेली धूमकेतु है। क्या है? हेली धूमकेतु है। नेक्स्ट, सूर्य के अलावा हमारी आंख को बिना सहायता दिखाई देने वाला निकटतम तारा कौन सा है? तो यह है अल्फा सेंचुरी। क्या है? Alpha Centauri. नेक्स्ट है, जिस मंदाकिनी में सौरमंडल है उसका नाम क्या है? तो उसका नाम आकाशगंगा है। क्या है? आकाशगंगा यानी कि मिल्की वे है। अब हम लोग Model Sets 75 को डिस्कस करेंगे। Model Sets 75 में फर्स्ट पॉइंट है, सूर्य के अलावा पृथ्वी के निकटतम तारे से प्रकाश को पृथ्वी तक आने में लगा समय क्या है? तो ये लगा समय लगभग 4.2 वर्ष है। कितना है? 4.2 वर्ष है। नेक्स्ट है, खगोलीय दूरी का मात्रक क्या है? तो खगोलीय दूरी का मात्रक प्रकाश वर्ष है। क्या है? प्रकाश वर्ष है। नेक्स्ट, पृथ्वी के आयु का आकलन किस विधि द्वारा किया जाता है? तो पृथ्वी के आयु का आकलन यूरेनियम डेट डेटा। नेक्स्ट, पृथ्वी के आयु का आकलन किस विधि से किया जाता है? तो पृथ्वी के आयु का आकलन यूरेनियम डेटिंग विधि से किया जाता है। किस विधि से? यूरेनियम डेटिंग विधि से। नेक्स्ट है, जीवाश्मों की आयु का निर्धारण किस विधि द्वारा होता है? तो जीवाश्मों की आयु का निर्धारण रेडियो कार्बन काल निर्धारण विधि के द्वारा होता है। किसके द्वारा? रेडियो कार्बन काल निर्धारण विधि के द्वारा। नेक्स्ट, विद्युत बल्ब का फिलामेंट किस तंतु का बना होता है? तो विद्युत बल्ब का फिलामेंट टंगस्टन का बना होता है। किसका? टंगस्टन का बना होता है। नेक्स्ट, एक पावर सॉकेट पर कई विद्युत उपकरणों को नहीं लगाना चाहिए क्योंकि क्योंकि अति तापन के कारण विद्युत की वायरिंग खराब हो सकती है। किस लिए? तो अति तापन के कारण विद्युत की वायरिंग खराब हो सकती है। नेक्स्ट, विद्युत परिपथ में फ्यूज का कार्य क्या है? तो विद्युत परिपथ फ्यूज का कार्य ओवरलोडिंग या लघुपतन की स्थिति में परिपथ को भंग करना है। क्या है? ओवरलोडिंग या लघुपतन की स्थिति में परिपथ को भंग करना है। नेक्स्ट, समुद्र की गहराई मापने वाला यंत्र कौन है? तो समुद्र की गहराई मापने वाला यंत्र फैदोमीटर है। क्या है? फैदोमीटर है।
नेक्स्ट, वस्तुओं की त्रिआयामी प्रतिबिंबों के अभिलेखन की तकनीक क्या कहलाती है? तो यह तकनीक होलोग्राफी कहलाती है। क्या कहलाती है? होलोग्राफी कहलाती है। नेक्स्ट है, विद्युत परिपथ में संधारित्र का प्रयोग किस लिए किया जाता है? तो विद्युत परिपथ में कंडेंसर का प्रयोग विद्युत आवेशों के संग्रहण हेतु किया जाता है। किस लिए? विद्युत आवेशों के संग्रहण हेतु किया जाता है। नेक्स्ट है, पुरुषों की अपेक्षा स्त्रियों के स्वर का तीक्ष्ण होने का कारण क्या है? तो इसका कारण उच्च आवृत्ति है। क्या है? उच्च आवृत्ति है। नेक्स्ट, ध्वनि उच्च वेग से कब गमन करती है? तो ध्वनि 30 डिग्री सेल्सियस का आर्द्र वायु में गमन करती है। कब? 30 डिग्री का आर्द्र वायु में। नेक्स्ट, साबुन के बुलबुले को श्वेतवानी वर्णी प्रकाश में देखने पर उनमें अनेक रंग दिखाई पड़ने का कारण है। तो उसमें अनेक रंग दिखाई पड़ने का कारण प्रकाश का व्यतिकरण है। क्या है? प्रकाश का व्यतिकरण है। नेक्स्ट, सूर्यास्त के पूर्व सूर्य गहरा नारंगी लाल आभायुक्त प्रतीत होता है, तो यह प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण प्रतीत होता है। किस कारण? प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण। नेक्स्ट, कार के हैंड लैंप में कौन सा दर्पण उपयोग होता है? तो कार के हैंड लैंप में परवलीय अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। किसका? परवलीय अवतल दर्पण का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट, दंत चिकित्सा में किस दर्पण का प्रयोग किया जाता है? दंत चिकित्सा में अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। किसका? अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। अब हम लोग मॉडल सेट 76 को डिस्कस करेंगे। इसमें फर्स्ट पॉइंट है, मोटर वाहनों के पीछे का दृश्य देखने के लिए कौन सा दर्पण का प्रयोग किया जाता है? तो मोटर वाहनों के पीछे का दृश्य देखने के लिए उत्तल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। किसका? उत्तल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट, किसी व्यक्ति द्वारा अपना पूर्ण प्रतिबिंब देखने हेतु समतल दर्पण की न्यूनतम लंबाई क्या होनी चाहिए? तो व्यक्ति की लंबाई की आधी होनी चाहिए। कितना होनी चाहिए? समतल दर्पण की न्यूनतम लंबाई व्यक्ति की लंबाई की आधी होनी चाहिए। नेक्स्ट, तारों के टिमटिमाने किस कारण से होती है? तो तारा का टिमटिमाना का कारण है वायुमंडलीय अपवर्तन। क्या है? वायुमंडलीय अपवर्तन के कारण होती है। नेक्स्ट, पूर्ण सूर्य ग्रहण में सूर्य का कौन सा भाग दिखाई पड़ता है? तो पूर्ण सूर्य ग्रहण में सूर्य का कोरोना या किरीट भाग दिखाई पड़ता है। कौन भाग? कोरोना या किरीट भाग। नेक्स्ट, रेडार का प्रयोग क्या है? तो रेडार का प्रयोग वायुयान जैसी वस्तुओं की पहचान और स्थिति निर्धारण करने हेतु करते हैं। किस लिए? वायुयान जैसी वस्तुओं की पहचान और स्थिति निर्धारण करने हेतु करते हैं। नेक्स्ट, थर्मस फ्लास्क में पेय पदार्थों का लंबे समय तक ठंडा या गर्म रखने का करने का कारण क्या है? तो इसका कारण दोहरी दीवारों की भीतरी सतह पर रजत लेप तथा दोहरी दीवारों के बीच में निर्वात होना है। नेक्स्ट है, रेफ्रिजरेटर का हिमीकरण कक्ष उसमें सबसे ऊपर क्यों लगाया जाता है? तो इसका कारण है जिससे यह संवहन धारा के समुचित प्रभाव से सारे भीतरी भाग को ठंडा कर सके। नेक्स्ट, सूर्योच्च क्या है? तो सूर्योच्च ग्रह की परिक्रमा में परिक्रमा में वह बिंदु जब वह सूर्य की अधिकतम दूरी पर हो तो उसे उसे ही सर्वोच्च कहते हैं। किसे कहते हैं? सूर्य की परिक्रमा में वह बिंदु जब वह सूर्य के अधिकांश दूरी पर हो तो उसे ही सूर्योच्च कहते हैं। नेक्स्ट है, भू उच्च क्या है? तो चंद्रमा का कृत्रिम उपग्रह की पृथ्वी के अधिकतम दूरी वाली स्थिति को भू उच्च कहते हैं।
नेक्स्ट पॉइंट है, ई ई विद्युत मस्तिष्क लेखी किससे संबंधित है? तो यह मस्तिष्क से संबंधित है। किससे? मस्तिष्क से संबंधित है। नेक्स्ट, क्यूरी किसकी इकाई का नाम है? तो क्यूरी रेडियो एक्टिव धर्मिता की इकाई का नाम है। किसका? रेडियो एक्टिव धर्मिता की। नेक्स्ट है, कैंडेला किसका मात्रक है? तो कैंडेला ज्योति तीव्रता का मात्रक है। किसका? ज्योति तीव्रता का मात्रक है। नेक्स्ट है, खाद्य ऊर्जा को किस इकाई से मापा जाता है? तो खाद्य ऊर्जा को कैलोरी में मापा जाता है। किसमें? कैलोरी में मापा जाता है। नेक्स्ट Model set 77। अब हम लोग Model Set 77 को डिस्कस करेंगे। सो फर्स्ट पॉइंट है, जल में तैरना न्यूटन की गति के किस नियम के कारण संभव है? तो जल में तैरना न्यूटन के तृतीय गति के कारण संभव है। किस गति? तृतीय नियम के कारण। नेक्स्ट, न्यूटन की गति का प्रथम नियम क्या कहलाता है? तो न्यूटन की गति का प्रथम नियम का जड़त्व का नियम कहलाता है। क्या कहलाता है? जड़त्व का नियम कहलाता है। नेक्स्ट, शरीर का वजन कहाँ पर सबसे ज़्यादा होता है? तो शरीर का वजन ध्रुवों पर सबसे ज़्यादा होता है। कहाँ पर? ध्रुवों पर सबसे अधिक होता है। नेक्स्ट, जाड़े की रातों में अत्यधिक ठंडा पड़ने पर पानी की पाइप फट जाती है क्योंकि क्योंकि जमने के बाद पानी का आयतन बढ़ जाता है। किस कारण से? जमने के बाद पानी का आयतन बढ़ जाता है। नेक्स्ट, यदि सामान्य पानी में कोई अंडा डाला जाता है तो वह डूब जाता है, और यदि पानी के में काफ़ी मात्रा में नमक मिला हो तो उसमें अंडा डाला जाए तो क्या होगा? तो अंडा पानी पर तैरता रहेगा। क्या होगा? तो अंडा पानी पर तैरता रहेगा। नेक्स्ट, बर्फ पानी में तैरती है परंतु अल्कोहल में डूब जाती है क्योंकि तो क्योंकि पानी बर्फ पानी से हल्की होती तथा अल्कोहल से भारी। किस कारण से? क्योंकि बर्फ पानी से हल्की होती है तथा अल्कोहल से भारी होती है, इसलिए बर्फ पानी में तैरता है परंतु अल्कोहल में डूब जाता है। नेक्स्ट, बांध के नीचे की दीवार मोटी बनाई जाती है क्यों? क्योंकि गहराई बढ़ने के साथ द्रव का दाब बढ़ता है, इसलिए बांध के नीचे की दीवार मोटी बनाई जाती है। नेक्स्ट, भारी हिमखंड शीर्ष की अपेक्षा निचले तल से पिघलता है क्योंकि क्योंकि निचले तल का दाब अधिक होने के कारण गलनांक घट जाता है, इसलिए भारी हिमखंड शीर्ष के अपेक्षा निचले पर तल से पिघलता है। नेक्स्ट, साबुन के बुलबुले के अंदर का दाब पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो वायुमंडलीय दाब से अधिक होगा। क्या होगा? वायुमंडलीय दाब से अधिक होता है। नेक्स्ट, जब दूध को मथनी से माथा जाता है तो उसमें से मक्खन अलग होता है, यह किस कारण से होता है? तो यह अपकेंद्री बल के कारण होता है। किस कारण से? अपकेंद्री बल के कारण होता है। नेक्स्ट, जब एक पत्थर को चांद की सतह से पृथ्वी पर लाया जाता है तो क्या होगा? तो उसका भार बदल जाएगा, लेकिन द्रव्यमान ज्यों का त्यों रहेगा। क्या होगा? उसका भार बढ़ जाएगा और द्रव्यमान में कोई परिवर्तन नहीं होगा। नेक्स्ट है, किसी लिफ्ट में बैठे हुए व्यक्ति को अपना भार कब अधिक मालूम पड़ता है? तो जब लिफ्ट त्वरित गति से ऊपर जा रही हो तब उसका भार अधिक मालूम पड़ता है। नेक्स्ट पॉइंट है, ताप के सेल्सियस पैमाने पर परम शून्य ताप का मान क्या होगा? तो इसका मान माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस होगा। कितना होगा? माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस होगा।
अब हम लोग Model Sets 78 को डिस्कस करेंगे। सो फर्स्ट पॉइंट है, पृथ्वी के परितः घूमने वाले कृत्रिम उपग्रह से बाहर गिराई गई गेंद कहाँ जाएगा? तो बाहर गिराई गेंद पृथ्वी के परितः उपग्रह के सतह के आवर्तकाल के साथ उसी कक्षा में घूमती रहेगी। नेक्स्ट है, एक लिफ्ट में किसी व्यक्ति का प्रत्यक्ष भार वास्तविक भार से कम होता है जब लिफ्ट कहाँ जा रहा है? तो जब लिफ्ट त्वरण के साथ नीचे जा रहा हो। कब? जब पीठ त्वरण के साथ नीचे जा रहा हो। नेक्स्ट है, यदि लोलक की लंबाई चार गुनी कर दी जाए तो लोलक के झूलने का समय पर क्या प्रभाव पड़ेगा? यदि लोलक की लंबाई चार गुनी कर दी जाए तो उसका झूलने का समय दोगुना हो जाएगा। क्या होगा? उसका झूलने का समय दोगुना हो जाएगा। नेक्स्ट, केल्विन मान में मानव शरीर का सामान्य ताप क्या है? तो केल्विन मान में मानव शरीर का सामान्य ताप 310 केल्विन है। कितना? 310 केल्विन है। नेक्स्ट, यदि जल को 10 डिग्री सेल्सियस से 0 डिग्री सेल्सियस तक ठंडा किया जाए तो क्या प्रभाव पड़ेगा? तो जल का आयतन 4 डिग्री सेल्सियस से कम होगा फिर बढ़ेगा। क्या होगा? जल का आयतन 4 डिग्री सेल्सियस से पहले कम होगा फिर बढ़ेगा। नेक्स्ट, बर्फ का दाब बढ़ाने से क्या प्रभाव पड़ेगा? तो बर्फ का दाब बढ़ाने से उसका गलनांक घट जाएगा। क्या होगा? बर्फ का दाब बढ़ाने से उसका गलनांक घट जाएगा। नेक्स्ट है, पूर्ण विकिरण उत्तापमापी किस सिद्धांत पर आधारित है? या स्टीफन के नियम पर आधारित है। किस पे? स्टीफन के नियम पर आधारित है। नेक्स्ट, सूर्य का ताप किस यंत्र से मापा जाता है? तो सूर्य का ताप पायरोमीटर तापमापी द्वारा मापा जाता है। किसके द्वारा? पायरोमीटर तापमापी द्वारा मापा जाता है। नेक्स्ट है, जल को जीरो डिग्री सेल्सियस से दस डिग्री सेल्सियस तक गर्म किया जाता है तो उसका आयतन पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो उसका आयतन पहले घटता है उसके बाद बढ़ता है। क्या होता है? उसका आयतन पहले घटता है उसके बाद बढ़ता है। नेक्स्ट है, शीशे को की छड़ जब भाप में रखी जाती है तब उसकी लंबाई बढ़ जाती है, लेकिन चौड़ाई पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो उसकी चौड़ाई अवस्थित रहेगी। क्या होगा? उसका चौड़ाई में कोई परिवर्तन नहीं होगा। नेक्स्ट, एक धातु की ठोस गेंद के अंदर अंदर कठोर है, जब इस धातु को गेंद को गर्म किया जाता है तो कठोर के आयतन पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो कठोर का आयतन बढ़ेगा। क्या होगा? कठोर का आयतन बढ़ेगा। नेक्स्ट, सूर्य विकिरण का कौन सा भाग सोलर कुकर को गर्म कर देता है? तो सूर्य विकिरण का अवरक्त किरण का भाग सोलर कुकर को गर्म करता है। कौन? अवरक्त किरण का भाग। नेक्स्ट है, निम्न तापी परीक्षण किस ताप पर किया जाता है? तो निम्न तापी परीक्षण माइनस एक सौ छियानवे डिग्री सेल्सियस पर किया जाता है। कितना? माइनस एक सौ छियानवे डिग्री सेल्सियस पर किया जाता है। हम लोग Model Sets 79 को डिस्कस करेंगे। सो फर्स्ट पॉइंट है, एक व्यक्ति को अपनी प्रतिध्वनि सुनने के लिए परावर्तक तल से कितना दूर खड़ा होना चाहिए? तो एक व्यक्ति को अपनी प्रतिध्वनि सुनने के लिए परावर्तक तल से मिनिमम छप्पन फीट की दूरी पर खड़ा रहना चाहिए। कितना? मिनिमम छप्पन फीट की दूरी पर। नेक्स्ट है, रेटिना पर बना प्रतिबिंब कैसा होता है? तो रेटिना पर बना प्रतिबिंब वस्तु से छोटा लेकिन उल्टा होता है। कैसा होता है? वस्तु से छोटा और उल्टा होता है। नेक्स्ट, कैमरे में किस प्रकार का लेंस इस्तेमाल किया जाता है? तो कैमरे में उत्तल लेंस का यूज किया जाता है। किसका? उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट, प्रकाश का रंग किसके द्वारा निश्चित किया जाता है? तो प्रकाश का रंग तरंगदैर्घ्य के द्वारा निश्चित किया जाता है। किसके द्वारा? तरंगदैर्घ्य के द्वारा। नेक्स्ट, श्वेत प्रकाश जब प्रिज्म से होकर गुजरता है तो सबसे कम विचलन किस रंग का होता है? तो सबसे कम विचलन लाल रंग का होता है। किसका? लाल रंग का होता है। नेक्स्ट, एक उत्तल लेंस को जब पानी से डुबोया जाता है तो उसकी क्षमता पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो उसकी क्षमता घट जाती है। क्या होती है? उसकी क्षमता घट जाती है। नेक्स्ट, जल के अंदर वायु का बुलबुला कैसा व्यवहार करता है? तो जल के अंदर वायु का बुलबुला अवतल लेंस या अपसारी लेंस की तरह व्यवहार करता है। कैसा? अवतल लेंस या अपसारी लेंस की तरह व्यवहार करता है। नेक्स्ट, जब कोई वस्तु को समानांतर समतल दर्पण के बीच रखी जाती है तो बने हुए प्रतिबिंबों की संख्या क्या होगी? तो बने हुए प्रतिबिंबों की संख्या अनंत होगा। कितना होगा? बने हुए प्रतिबिंब की संख्या अनंत होगा। नेक्स्ट है, किसी व्यक्ति को अपना संपूर्ण प्रतिबिंब देखने के लिए आवश्यक दर्पण का न्यूनतम लंबाई कितना होगी? तो आवश्यक दर्पण का न्यूनतम लंबाई उस व्यक्ति का आधी हो। कितना होगी? उस व्यक्ति की आधी। नेक्स्ट है, कार चलाते समय अपने पीछे के यातायात को देखने के लिए आप किस प्रकार के दर्पण का उपयोग करना चाहेंगे? तो उसके लिए उत्तल दर्पण का उपयोग करते हैं। कौन सा दर्पण? उत्तल दर्पण का उपयोग करते हैं। नेक्स्ट, हीरा चमकदार किस कारण से दिखाई पड़ता है? तो हीरा पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण चमकदार दिखाई देता है। किस कारण से? पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण। नेक्स्ट है, कार्बोरेटर का उपयोग किस लिए होता है? तो कार्बोरेटर का उपयोग पेट्रोल के साथ हवा का मिश्रण जो करना हो के लिए होता है। किस लिए? पेट्रोल के साथ हवा को मिश्रित करने के लिए होता है। नेक्स्ट, मैनोमीटर द्वारा किसकी माप की जाती है? तो मैनोमीटर के द्वारा गैसों की दाब की माप की जाती है। किसका? गैसों की दाब का। नेक्स्ट, नाभिकीय रिएक्टर के खोजकर्ता कौन थे? तो नाभिकीय रिएक्टर के खोजकर्ता एनरिको फर्मी है। कौन थे? एनरिको फर्मी थे। नेक्स्ट, नोबेल पुरस्कार अल-, अल्फ्रेड नोबेल के नाम पर शुरू हुआ, जिन्होंने किस चीज़ की खोज की थी? तो उन्होंने डायनामाइट की खोज की थी। किसकी? डायनामाइट की खोज की थी। अब हम लोग Model Set 80 को डिस्कस करेंगे। Model Set 80 में फर्स्ट पॉइंट है, नाभिकीय रिएक्टर में ऊर्जा किस विधि द्वारा उत्पन्न होती है? तो नाभिकीय रिएक्टर में ऊर्जा नियंत्रित विखंडन विधि द्वारा उत्पन्न होती है। कौन सा विधि? नियंत्रित विखंडन विधि द्वारा। नेक्स्ट है, सापेक्षिकता का सिद्धांत किसने दिया था? तो सापेक्षिकता का सिद्धांत आइंस्टीन ने दिया था। किसने? अल्बर्ट आइंस्टीन ने। नेक्स्ट, नाभिकीय रिएक्टर में न्यूट्रॉन नियंत्रण के रूप में किसका प्रयोग किया जाता है? तो नाभिकीय रिएक्टर में न्यूट्रॉन नियंत्रण के रूप में कैडमियम या बोरॉन का प्रयोग किया जाता है। किसका? कैडमियम या बोरॉन का। नेक्स्ट है, ट्रांसफार्मर का कार्य क्या है? तो ट्रांसफार्मर का कार्य एसी वोल्टेज को घटाने और बढ़ाने में प्रयुक्त किया जाता है। किसका? एसी वोल्टेज को घटाने और बढ़ाने में प्रयुक्त होता है।
नेक्स्ट, महासागरों से शुद्ध जल किस विधि से प्राप्त किया जा सकता है? तो महासागरों से शुद्ध जल आसवन विधि के द्वारा प्राप्त किया जा सकता है। कौन सा विधि? आसवन विधि के द्वारा। नेक्स्ट है, किस प्रक्रम द्वारा समुद्र जल से सामान्यतः लवण प्राप्त किया जाता है? तो वाष्पीकरण विधि के द्वारा समुद्र जल से सामान्य लवण प्राप्त किया जाता है। कौन सा विधि? वाष्पीकरण विधि के द्वारा। नेक्स्ट, कपड़े धोने का सोडा का सूत्र क्या है? तो कपड़े धोने वाला सोडा का सूत्र है N A two C O three ten H two O. क्या है? N A two C O three ten H two O. Next है, कठोर जल साबुन के साथ अच्छी तरह झाग क्यों नहीं देता? तो इसका कारण है इसमें कैल्शियम तथा मैग्नीशियम के कार्बोनेट घुले होते हैं। किस कारण? इसमें कैल्शियम तथा मैग्नीशियम के कार्बोनेट घुले होते हैं। नेक्स्ट, खाद्य तेलों को वनस्पति घी में किस प्रक्रम द्वारा बदला जाता है? तो हाइड्रोजनीकरण विधि के द्वारा बदला जाता है। कौन सा विधि? हाइड्रोजनीकरण विधि के द्वारा। नेक्स्ट है, लॉन्ड्री साबुन क्या है? तो लॉन्ड्री साबुन एक प्राकृतिक स्रोत के उच्चतर वसा अम्लों के सोडियम लवणों का मिश्रण है। किसका? प्राकृतिक स्रोतों के उच्चतर वसा अम्लों के सोडियम लवणों का मिश्रण है। नेक्स्ट है, संश्लेषित अपमार्जक क्या है? तो यह एरोमेटिक तथा एलिफेटिक सल्फोनिक अम्लों के सोडियम लवण के मिश्रण है। क्या है? एरोमेटिक तथा एलिफेटिक सल्फोनिक अम्लों के सोडियम लवण के मिश्रण है। नेक्स्ट है, रासायनिक तौर पर हीरा क्या है? तो रासायनिक तौर पर हीरा एक शुद्ध कार्बन है। क्या है? हीरा शुद्ध कार्बन है। नेक्स्ट, जल आपूर्ति के लिए प्रयोग की जाने वाली जल का शोधन किस प्रक्रिया द्वारा होता है? तो जल का शोधन व क्लोरीनीकरण प्रक्रिया द्वारा होता है। कौन सी प्रक्रिया? क्लोरीनीकरण प्रक्रिया के द्वारा। नेक्स्ट, प्राकृतिक रबड़ को अधिक मजबूत तथा प्रत्यस्थ बनाने के लिए उसमें क्या मिलाया जाता है? तो प्राकृतिक रबड़ को और अधिक मजबूत और कठोर बनाने के लिए उसमें सल्फर का प्रयोग किया जाता है। क्या? सल्फर मिलाया जाता है। नेक्स्ट, आभूषणों को बनाते समय सोने में मिलाई जाने वाली धातु कौन है? तो आभूषण को बनाते समय सोने में तांबा को मिलाया जाता है। किसको? तांबा को। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.